मॉडर्न योगिक लाइफस्टाइल में आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। आज हम करेंगे कुछ योगाभ्यास। 12 मिनट का केवल योगाभ्यास आपको पूरी तरीके से फिट रख सकता है। हर ऑर्गन को मसाज करता हुआ सारे ऑर्गन में कोऑर्डिनेशन को स्थापित करके आपको कम्प्लीटली एनर्जेटिक एंड फिट रखने के लिए ये अभ्यास। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सूर्य नमस्कार। ब्रीद इन करते हुए दोनों हाथ पीछे ले जाएँगे। ब्रीद आउट करते हुए आगे की ओर ले जाएँगे। ब्रीद आउट करते दोनों पैर पीछे, माउंटेन पोज का अभ्यास, फिर प्लैंक पोज, उसके बाद अष्टांग नमस्कार, भुजंगासन का अभ्यास, फिर से माउंटेन पोज, अश्व संचालन का अभ्यास। ब्रीद इन करते हुए फिर से पीछे जाएँगे, नमस्कार मुद्रा में आ जाएँगे। एक राउंड और करें इसी अभ्यास का। आप पांच पांच राउंड सारे अभ्यास का करेंगे यदि आप जल्दी फिट होना चाहते हैं तो। सांस को पूरी तरीके से बाहर छोड़ते हुए आगे की ओर झुकें। सांस भरते हुए राइट पैर को पीछे ले जाएँगे। ट्राई टू लुक अप, ऊपर की ओर देखें। सांस छोड़ते हुए दोनों पैर पीछे, माउंटेन पोज का अभ्यास, पर्वतासन। प्लैंक पोज में keep your spine straight in line with your shoulder, focus on the ground. Now Ashtanga Namaskar, eight body parts on the ground. Now practice Bhujangasana. Breathe out, practice mountain pose once again. Now breathe in, right leg between your palm. Breathe in. Very good. Slowly come back. Now we'll practice Mandukasana to release unwanted air from the body parts, body organs. Mandukasana. Tight fist, keep sidewise of your navel center. नाभि के बगल में रखेंगे मुट्ठी बंद करके। सांस को बिल्कुल बाहर छोड़ते हुए आगे की ओर झुकें, आगे की ओर झुकें। फोरहेड को ग्राउंड से टच करने की कोशिश करें। लंबी गहरी सांस भरें, छोड़ें। जब भी सांस भरेंगे नेवल सेंटर पे प्रेशर पड़ेगा, इंटरनल ऑर्गन्स पे प्रेशर पड़ेगा, तो एक्टिवेट होगा, like kidney, liver and gall bladder. फिर ब्रीदिंग करते हुए धीरे से वापस आ जाएँगे। इसको आप फाइव राउंड रिपीट करेंगे खुद से। अब इसका काउंटर बैलेंस उष्ट्रासन का अभ्यास। सांस भरते हुए एक हाथ से पहले हील को पकड़ें, फिर दूसरे से दूसरे हील को पकड़ें और कमर के ऊपर की ओर लिफ्ट करने की कोशिश करेंगे। फिर सांस भरते हुए एक एक हाथ करके वापस आ जाएँगे। फिर आप ठीक तरीके से डेमोन्स्ट्रेशन के लिए दूसरे साइड से कर रहे हैं, साइड वाइज व्यू।
तो इस तरीके से होल्ड करें, लंबी गहरी सांस भरें, छोड़ें, फाइव राउंड होल्ड करें, फिर धीरे से वापस आ जाएं। उष्ट्रासन का अभ्यास कमर के दर्द में राहत और लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाने में सक्षम अभ्यास, शोल्डर के पेन को भी ठीक करेगा। उसके बाद थोड़ा सा रिलैक्स करें। उसके बाद हम करेंगे डायनेमिक कोबरा पोज, द्रुत गति से भुजंगासन। सांस छोड़ते हुए फोरहेड को ग्राउंड से टच करें और झटके के साथ भरते हुए हेड को ऊपर, फिर धीरे से वापस आ जाएंगे। Breathe in, breathe out, two three round to normalise. थोड़ा सा रिलैक्स करने के बाद हम करेंगे डायनेमिक शलभासन का अभ्यास। इसके लिए पहले जो अभ्यास करने जा रहे हैं वो फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड जंप का। सांस छोड़ते हुए फॉरवर्ड जंप, सांस भरते हुए backward jump. Breathe out, forward jump, breathe in, backward jump. सांस को छोड़ते हुए आगे की ओर जंप करेंगे, सांस भरते हुए पीछे जंप करेंगे, इस तरीके से। इससे पूरा बॉडी आपका लचीला हो जाएगा, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी और स्ट्रेंथ भी बढ़ेगा। इसके बाद शशांकासन में थोड़ा सा रिलैक्स कर लेंगे। Try to touch your palm on the ground, forehead on the ground, separate your knees little bit and just relax. लंबी गहरी सांस भरें, धीरे धीरे सांस को भरें, उससे भी धीरे सांस को बाहर छोड़ें। अब ब्रीद इन करते हुए राइट पैर को ऊपर की ओर उठा देंगे, जितना आप उठा सकें आसानी से। फिर ब्रीद इन करते हुए दोनों पाम के बीच में ले आएंगे। फिर करेंगे अर्ध चंद्रासन, हाफ मून पोज का अभ्यास। फिर सांस छोड़ते हुए नी को क्रॉस करेंगे एल्बो से, दोनों पाम साथ में मिलाकर चेस्ट के सामने रखें और ऊपर आसमान की तरफ देखें, सीलिंग की तरफ देखें ऊपर। फिर धीरे से वापस सांस छोड़ते हुए, फिर सांस भरते हुए पैर को ऊपर उठा देंगे, होल्ड करेंगे। फिर सांस भरते हुए पैर को दोनों हथेलियों के बीच लाएं और करें अर्ध चंद्रासन का अभ्यास, ब्रीद इन करते हुए। फिर सांस छोड़ते हुए नी को क्रॉस करेंगे एल्बो से और पूरा स्पाइन को ट्विस्ट करते हुए ऊपर स्काई की ओर देखेंगे, पोस्चर को होल्ड करेंगे, लंबी गहरी सांस भरें, छोड़ें, थ्री राउंड। फिर सांस छोड़ते हुए वापस आ जाएंगे।
के बाद करेंगे कोबरा पोज का अभ्यास। सांस छोड़ते हुए फिर उसी रूट को फॉलो करते हुए जिस रास्ते से आप ऊपर आए उसी रास्ते से नीचे, इस तरीके से आप करेंगे। होल्ड करेंगे थोड़ा, अब धीरे से वापस आ जाएंगे। Keep left palm first, right over the left palm, either chin or cheek over the palm and just relax. थोड़ा सा रिलैक्स करने के बाद डायनेमिक शलभासन का अभ्यास। बैक में पेन हो या बैक के लंबर एरिया में किसी भी तरीके का दिक्कत हो, यदि ज़्यादा दिक्कत हो तो अभ्यास को नहीं करेंगे, यदि नॉर्मल दिक्कत हो तो इस अभ्यास से उस दिक्कत को पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं। सांस भरते हुए पैर ऊपर, सांस छोड़ते हुए नीचे। फिर left palm first, right over the left palm, either chin or cheek over the palm and just relax. फिर अब करें elbow to knee touch cross wise lower belly fat, belly fat को रिड्यूस करने के लिए elbow to knee touch cross wise. इस अभ्यास को करें। यदि जल्दी ख़त्म करना है बेली फैट को तो इसे आपको 10 राउंड 20 राउंड इस तरीके से करना पड़ेगा। डेली आधा घंटा करेंगे तो लोअर एब्डोमिनल फैट ख़त्म हो जाएगा। थोड़ा सा रेस्ट लें, फिर करें, फिर रेस्ट लें, फिर करें इस अभ्यास। बहुत ज़्यादा अभ्यास, डिफरेंट टाइप ऑफ अभ्यास करने के बजाय यदि एक अभ्यास को लंबे समय तक करेंगे तो उस एरिया पे बिल्कुल असर डालेगा। डायनेमिक ब्रिज पोज का अभ्यास, इससे जो गुप्त संबंधित जो भी गुप्त रोग जिसे बोला जाता है उससे रिलेटेड जो भी दिक्कतें हैं वो सॉल्व होती है। साथ में बैक का जो एरिया है फ्लेक्सिबल होगा, बैक पेन में आपको आराम मिलेगा, लंग्स की कैपेसिटी इम्प्रूव होगी।
तो ये सारे बेनिफिट्स इसके डायनेमिक ब्रिज पोज के हैं। उसके बाद इसका काउंटर पोज पवन मुक्त आसन, air releasing pose, unwanted air शरीर के किसी भी हिस्से में हो बाहर निकालने के लिए अभ्यास। सांस को छोड़ते हुए नोस्टल को नीचे से टच करना होता है, बीच में लाना होता है। सांस छोड़ते हुए दोनों नोस्टल नोस्टल को दोनों नीज के बीच में ले आकर होल्ड करें। फिर rocking roll up and down और साइड वाइज। इससे बैक मसाज होता है क्योंकि बैक में पीठ की तरफ हाथ नहीं पहुंच पाता, लेकिन इस तरीके से मसाज कर लेंगे तो शोल्डर फ्रोजन वगैरह की जो शिकायत है वो कभी नहीं आएगी। उसके बाद थोड़ा सा रिलैक्स कर लेंगे और करें अब सॉरी फ्रंटल लोब एक्टिवेशन। जो सेरिब्रम वाला एरिया है उसमें ब्लड के फ्लो को ठीक तरीके से पहुंचाने के लिए, हर एरिया में पहुंचाने के लिए फ्रंटल लोब। इसके बाद कर लेंगे हेड स्टैंड पोज का अभ्यास। इसमें दोनों पैर मिलाकर रखेंगे, हील टू हील और टो टू टोज। होल्ड करेंगे पोस्चर को, जितना आसानी से होल्ड कर सकते हैं होल्ड करेंगे। ब्रेन के लिए बहुत ही अच्छा अभ्यास। बाल झड़ने की समस्या हो, आंखों की रोशनी की दिक्कत हो, ज्योति कम हो गई हो, तो इस अभ्यास को लंबे समय तक करेंगे तो सारे चीज़ में आपको बेनिफिट मिलेगा। इसके बाद थोड़ा सा रिलैक्सेशन जरूर करें। रिलैक्स करने के बाद इसका काउंटर पोज, फिश पोज का अभ्यास भी जरूर करें। फिश पोज या तो पद्मासन लगा कर करें या बिना लगाए भी कर सकते हैं। सांस भरते हुए चेस्ट ऊपर और gently bend your neck back side and hold. Five round लंबी गहरी सांस भरें और फिर धीरे से एल्बो का सहारा लेते हुए नेक को रिलीज करेंगे ताकि नेक पे किसी भी तरह का ज़्यादा प्रेशर ना पड़े। फिर थोड़ा सा रिलैक्स कर लेंगे। उसके बाद आप अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास जरूर कर लें। कोई सा भी एज के हों, अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास जरूर से जरूर किया करें। लंबी गहरी सांस भरें, लेफ्ट नोस्टल से राइट से छोड़ें, राइट से भरें, लेफ्ट से छोड़ें। अल्टरनेट नोस्टल ब्रीदिंग का अभ्यास। आपका रिंग फिंगर, लिटिल फिंगर और थंब दो ओपन, बाकी इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर को बंद करके रखेंगे। दूसरा हाथ ज्ञान मुद्रा में थंब को इंडेक्स फिंगर से टच करके नीज के ऊपर रख लें। एल्बो में किसी भी तरह का खिंचाव ना हो, बिल्कुल कंफर्टेबली आप रखें और लगातार इस अभ्यास को करते रहें, लगभग पाँच से सात मिनट ज़रूर करें मेंटल बैलेंस के लिए। लेफ़्ट और राइट ब्रेन को बैलेंस करेगा। तो बस आज के लिए इतना ही। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। सभी को नमस्कार। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मस्त रहें और अभ्यास को जारी रखें। Have a great day.